जेसीबी में हाइड्रोलिक ऑयल का यूज कहाँ कहाँ पे किया जाता है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं ये हाइड्रोलिक टैंक है और इस टैंक में आपको पता ही होगा कि हाइड्रोलिक ऑयल यहाँ पे डाला जाता है और कितना भी डाला जाता है, ऊपर लिंक आया होगा, यहाँ पे दबा के देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम पहले से हाइड्रोलिक ऑयल एक डब्बे में ही ले लिया हूँ और इस ऑयल को हम कहाँ पे एक दूसरा जगह पे यूज करेंगे वही मैं आज दिखाने वाला हूँ। तो देखते रहें वीडियो को और अगर Seraj Ansari यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो यहाँ पे सबसे पहले बैटरी का असेंबली यहाँ पे दिख रहा होगा सामने फ्रंट में। तो यहाँ पे जो है हम चाबी से लॉक को खोल लेते हैं और खोलने के बाद यहाँ पे दिख रहा होगा सामने जो है बैटरी है। और इसके बाद दिखा रहा हूँ यहाँ पे एक लॉक दिख रहा होगा यहाँ नीचे। इस लॉक को आप लेफ़्ट साइड दबाओगे तो ये जो बोनट है आपका जो है खुल जाएगा ऑटोमेटिक। और यहाँ पे देख सकते हैं ये जो हाइड्रोलिक ऑयल है तो इसको दूसरे जगह पे कहाँ यूज करेंगे जेसीबी में, उसी को आज मैं दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स जेसीबी का ब्रेक ऑयल कुप्पी है और यहाँ पे जो है मैं अच्छे से साफ़ करने के बाद आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे यूज कैसे करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स साफ़ कर लिया हूँ और यहाँ पे दिखा रहा हूँ आपको कि ये जो है ब्रेक ऑयल कुप्पी एक लीटर का। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मिनिमम हो गया है लेकिन कम हो गया उससे भी देख सकते हैं। उसके बाद देख सकते हैं मैक्सिमम और मिनिमम, तो हमें मैक्सिमम या फिर मिनिमम के पॉइंट पे रखना है। तो इसको हम दिखा रहा हूँ खोल करके। इसके अंदर यहाँ पे देख सकते हैं इस ढक्कन में छोटा सा होल रहता है। इस होल से हमारा क्या है एयर जो है बाहर आता है जब भी हम पैडल दबाते हैं ब्रेक पैडल। तो तो फ्रेंड्स इसको हम दिखा रहे हैं आपको अंदर से क्या है। इसके साथ एक जाली रहता है। कभी भी आप हाइड्रोलिक ऑयल या ख़ास ब्रेक ऑयल के लिए ही ऑयल डालना है तो ऊपर एक लिंक आया हुआ, आप अच्छे से यहाँ देख सकते हैं दबा करके लिंक को। और यहाँ पे देख सकते हैं दो पाइप लाइन है इसका। जब भी ब्रेक दबाते हैं तो ये बूस्टर से आता है, ज्वाइन होता है यहाँ पे ब्रेक बूस्टर से। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स ये जो है ऑयल हमारा कम हो चुका है और इसी में डालना है। तो जाली को हमें अंदर रखना ही है, नहीं तो वो कचरा जो डालेंगे तो ऑयल में जो रहेगा सारा कचरा जो है पाइप के अंदर चला जाएगा लाइन में, तो वो जाम भी हो सकता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपके सामने पूरा जो है हाइड्रोलिक ऑयल जो है वो मैं डालने वाला हूँ। ये जो ऑयल है वो हाइड्रोलिक ऑयल जेसीबी कंपनी का है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अगर आप हाइड्रोलिक ऑयल नहीं डालना चाहते हैं, चाहते हैं कि आप जो है ब्रेक ऑयल में जो ऑयल डाला जाता है वही ऑयल डालने का रहेगा, तो आपको ऊपर एक लिंक आया होगा, उस लिंक को देख लें कि हमें अगर हाइड्रोलिक ऑयल ना डालें तो कौन सा डालें। तो ऊपर लिंक आया होगा, लिंक को दबा करके देख सकते हैं कि कौन सा ब्रेक में ऑयल दूसरा जो है वो डाला जाता है हाइड्रोलिक ऑयल के जगह पे। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स इस तरीके से यहाँ पे हमने फुल करने के बजाय थोड़ा सा कम रखा एक दो इंच, क्योंकि जब भी हम ब्रेक पैडल को दबाएंगे तो हमारा जो ऑयल है वो प्रेशर से बाहर ना निकले। तो देख सकते हैं मैक्सिमम से यहाँ पे रखना है और मिनिमम यहाँ तक भी रख सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम जो है अच्छा है क्योंकि पैडल दबाएंगे तो हमारा जो ऑयल है कभी ऊपर कभी नीचे आ सकता है। तो इस तरीके से भरने के बाद यहाँ पे जो है हम ढक्कन को लगा देते हैं, अच्छे तरीके से फुल टाइट कर लेते हैं ताकि जब भी हम पैडल को प्रेस करेंगे तो हमारा हाइड्रोलिक ऑयल बाहर ना निकल पाए। तो यहाँ पे हमारा फाइनल होता है और उसके बाद देख सकते हैं बोनट को डाउन कर लेते हैं और यहाँ पे जो है हम जाली जिस तरह से खोलेते हैं यहाँ पे उसी तरह से लॉक कर लेंगे। फ्रेंड्स, अगर Seraj Ansari यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी को जरूर दबा लें, ताकि आपको नए नए वीडियो देखने के लिए नोटिफिकेशन मिलता ही रहेगा। हर दिन मैं एक नया से नया वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। तो अगर Seraj Ansari YouTube channel subscribe नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए तब तक मिलते हैं एक नए अगले वीडियो के साथ।